आज राज किचन रैस्पी में बनाने वाले जो किसी को भी पसंद नहीं आते हैं करेले लेकिन आप राज किचन रैस्पी के स्टाइल में बनाएंगे तो अगर आपको भूग नहीं होगी तो भी आप चार ओटी खा जाएगे बिना भूग के भी चार ओटी खा जाएगे अगर मेरे style यह राज kitchen recipe के style में करेले मनाएंगे तो सब इन से दूर भागते हैं लेकिन सबसे healthy यह करेले होते हैं और करमी में green recipe होती नो green जो सबची होती है वो उनमें सबसे number one पे यह करेले आते हैं तो 450 gram करेले ही हैं तो कि इसमें खराब निकल गया था थोड़ा बड़े size का था तो उसे हटा दिया 500 gram हम लाए थे ठीक है अब हमें क्या करना है करेलो को धो ना है क्योंकि दोया है नहीं हमने तो ले लेते हैं पानी आगया पानी अब लिए इसमें करेले डाल देते हैं करेले इसमें ड्रक्ले रगडडरी से धूना है इससे रगडरगड के क्योंकि आजकल क्या होता है कि सभी दवाया छड़कते हैं इस पर केमिकल छड़कते हैं पैस्टेसाइज छड़कते हैं तो इसलिए रगड के धूना है और यहां पर यह जो छाबडी है देखिए इसमें रगड रगड के धोका डाल देना है ऐसे एक एक करेला मस्त अच्छे से रगड सारे करेले धोने हमें बिल्कुल भी कड़वे नहीं लगेगे यह देखिए अब इसमें थोड़े पकेवे भी हो सकते हैं यह देजिए ऐस तरीके से रगड रगड के धूना है थोड़ा छिलका निकलेगा कोई दिक्कत नहीं है पर केमिकल घरवालों को नहीं खिलाना है यह मिलेगी मिलेगी तो सबसे जो मेन समगरी है वह दूब जोली क्या है ? सबसे पहले है प्याज प्याज और सौंफ मिने हो तो आपके करे ले कंफॉर्म करफ बने करवे बनाईंगे यहां पर हमने तीन मीडियम साइस की प्याज लीतिक बारी काट लिए आदा प्यामाच या एक छौंभ सोंफ लिए दरदरी कूटना है साबूत से काम नहीं होगा यहाँ पर हमने एक चम्मच हींग लिए आप थोड़ी कम ले सकते हैं ठिक और यहाँ पर हमने लिए चार हरी मिर्च कच्ची वाली बारी कटीवी सी सॉल्ट लेंगे स्वाद अनुसार यहाँ पर हमने दो मिडियम साइज के टमाटर लिये थे जिनका बीज और चिलका निकाल दिया बीज और चिलका बहुत दुकसान करते हैं और इसकी जगे आप टमाटर का टेश भी ले सकते हैं पर बीज और चिलका निकाल कर पीज हैं यह आप में लेंगे एक बड़ा चम्मच धनिया पाउडर एक छोड़ा चम्मच राई के दाने एक छोड़ा चम्मच जीरा चटकारे के लिए काला नमक और अद्रक और लैसुन कुटावा किसमें इमाम दस्ते में तो हमने यहां पर ली थी करीब 40 कलिया लैसुन की और आदा मिटर तेल तेल गरम होते ही क्या करना है एक एक करके करेल डाल देने हैं तो तो दो बार में फ्राई होंगे कैशा Зब्सक् αυτό कितने आ गये हैं साथ आगये हैं और हमाने पास बच्छे शे आउर तो इनको ऐसे रहने देंगे और इनको फ्राई करेंगे कितना प्राई कि एक मिनटवात एक जागाने लगी आनी जागाए तो फिर पलट ना है क्यक्त पलटकर दो से पर संदोगे जब बिड़कुल हाई फ्लेंप पर देखिए और दोस्ते स्टीन मिनट लगेंगे थी मिनट मस्त बढ़िया फ्रय करना है अब यह ज़ो तेल है न यह और शदी बन गई क्या बन गई और शदी अब जब भी आप कोई रैस्पी बनाओ तो ये तेल ज़रूर काम में ले तो इससे क्या करेले का जो फाग है और जो नुटिशन है वो इसमें आ गए अब जब आप इसके साथ में रैस्पी बनाएंगे तो क्या हुगा करेले के गुण घरवालों को मिल जाएंगे वैसे आप करेले खिलाओंगे तो नहीं ऐसे बनाओगे तो वैसे खा लेंगे लेकिन फिर भी अगर ऐसे नहीं बनाने तो बस ये तेल डाल दो ये जो तेल जिसमें हम फ्राय करेले ये तेल डाल दो हाई फ्लेम पर तीन मिनट मस्ट फ्राय करना है नहीं हो एक न तीन मिनट बात क्या होगा करेलो का जो हरा कलर है वो करीब करीब गायव हो जागा देखिए अब इन करेलो को देखिए और इन करेलो को देखिए कितना फरक है यह तो तीन मिनट हो गए है अब इन्हें निकाल लेते हैं और यहां डाल लेते हैं अब बागी पच्चेवे करेले भी फ्राय कर लेते हैं एक आप अब है आप अब अब इनकों भी हमें तीन से चार मिर्ट व्राय करना है यह फाइफ लिट पर लोग पर नहीं और बीजिल पर चला दे रहें तो पूरे तीम मिनट हो गया है गैस को कर देते हैं बन और निकालना नहीं है जब तक तेल ठेंड़ा नहीं हो जब तक इसे रहें से जाख कम ऊँगए जब ही और निकालने तो लिए देखे जाख कम ऊगा अब इन्हें भी निकाल लेते हैं कि यह देखिए शुरू में कैसे थे और अभी कैसे हो गए अब इनको हलका ठंडा करते हैं तेल को उठाकर रख देते हैं आपको यह लगी कि कड़वा हो गया है तो तेल को फैक दे मेरे नजर में तो ना फैक है क्योंकि कोई भी आपकी रेस्पी यह तेल नया तेल डाल दे तो करेले के गुन मिल जाएंगे और कुछ भी चीज फ्राय कर लें इसमें बढ़के रख देते हैं इसे हम ठंडा करके तो करेले जब तक हलके से ठंडे हो रहे हैं हमने चड़ा दिये सुंदर और सूसील वाली कड़ाई आप इसमें वह वाला तेल डालें यहां पर हम तीन बड़े चम्मच तेल डालेंगे और तू ओली वाले यहां पर पानी डाले एक छोटा चम्मच राई के दाने बारिक वाले डाले मोटे वाले ने डाले गैस को करते लो फ्लेम पर और एक छोटा चम्मच जीरा अब इनको जलाना नहीं है बस तड़का लगा है अगर आपके पास कड़ी पत्ते हो तो कड़ी पत्ते जरूर डाले मेरे पास नहीं है पेड़ सूख गया है मेरा ठीक है अब डाल देते प्याज सबी चीजों का बज़र मैंने आपको शुरू में बता दिया है कितना क्या लेना है यह गई प्याज पूरी यह चोड़कर और एक मिनिट हाई फ्लेम पे गैस को करते हैं और एक मिनिट प्याज को चलाते हैं प्याज को एक मिनिट हाई फ्लेम पे चलाने के बाद में गैस को लोग फ्लेम पे करके और आयरेन घश्रोच जिसमें हमने अधरक और लैसून कूटा था बता दिया मैंने आपको कितना लि पर चलाना है अगर जादा चला देगे तो लैसुन का फ्लेवर नहीं आएगा सिर्फ एक मिनट अब डाल देटेश में हरी मिर्च बार्य मिर्च देगी अब यसे भी हम गैस को हाई फ्लेम पर करकर 2 मिनिट चला लेगे पर हरी मिर्च को दो मिनिट हमने पक लिए है – आब गैस को बन हर देते हैं अब बारी आ जाती इन करे लोगी तो क्या करते हैं इनको खाते हैं जाहां पर रखते हैं और इनको काटना शुरू करते हैं काटना कैसे यह जो उनकी पूचे यह नहीं काटनी है बस करेला देखिए अस तरी के से यहां रखना है और दो पीस कर देने हैं यह रखना है, दो पीस कर देने हैं, पका हो, खक्चा हो, सब डालना है, दो पीस करने हैंगे, यह लीजे, यह बड़ा है, नहीं, दो ही करेंगे, बड़ा हुआ तो क्या हुआ, जैसे पेड़ खचुब, दो ही करने हैं, हो, यह दो मस्त लाल है, हम निकालेंगे नहीं, यह बहुत ज्यादा कच्चा है, यह लीजे, कट गए, करेले कट गए, वापे हमने इसमें डाल ली है, गया हमने बंद की थी, गयास को कर देगे, और गयास हो गई, और डाल देदे इसमें, करेले, अब करीए, दो से तीन मिनट, हाई फ्लेम पर चलाएंगे इनको, दो से तीन मिनट, लेकर उससे पहले क्या करेंगे, उससे पहले इसमें दो चीजे डालेंगे, वरना यह हो जाएंगे, कर दे, तो हम इसमें आदा चम्मच तो काला नमक डाल देते हैं, और आदा चम्मच ही सी सॉल डाल देते हैं, आप स्वाद अनुसाल ले सकते हैं, जादा की गुंजाईश लिएंगे, बाद में चेक करने, मिला लेते हैं, और साथ में एक चीज जरूरी डालनी है, क्या हल्दी, आरते जिसमें चिया, एक छोटा चम्मच हल्दी, यह ले अब मिला लेते हैं, अब 2-3 मिंट मस्त इसे, अब गैस लो फ्लेम पे कर देते हैं, और लो फ्लेम पर करीब 3 मिनिट चला लेंगे दो, तो 3 मिनिट हम ने ने लो फ्लेम पर चला लिया है, अब इसमें डाल देनी हींग, सौफ, दरदरी पुटी भी, धनिया पाउडर, एक बड़ा चम्मच, साथ में एक बड़ा चम्मच, अमचूर, अब इस जगे आप कीरी भी ले सकते हैं, कीरी ज्यादा अच्छी रहती है, आप मिली नहीं आज, तो उसके लिए मैं आप से माफी साँगा, और अब इन्हें वापिस बिल्कुल लो फ्लेम पर एक मिनिट चला लेते हैं, यह लेजिए, एक मिनिट तीर सेकंड चलाएं, बीच में जगे करें, कैस बिल्कुल लो फ्लेम पर रखें, और यहाँ पर डाल दें, टमाटर, एक छोडा चमच मीड मसाला, बहुत बढ़ा देगए आपके करालो, नहीं करेलो का, और साथ में डालेंगे इसमें, एक छोडा चमच तीकी वाली लाल मिर्च, और एक बड़ा चमच कलर के लिए, कश्मिरी लाल मिर्च, तीकी नहीं होती है, बिल्कुल थोड़ा सा पानी, और अब यहां पर इसे चलाएए तोड़ा सा इसको अबाली आने देते हैं पानी थोड़ा कम हो गया है वापीस से थोड़ा पानी ओपर डाल देते हैं यह लिए अब आप लोग कुछ जानका रहे हैं वो बूलेंगे करेले में पानी कनफर्म करेंगी होंगे नहीं होंगे बना आगे देखना पानी मेरे बीच में डाला है करेलों में डाला है अब उबाली आने देते इसमें देखिए उबाली आगी है अच्छे से अब मिला लगा है कि अब मिला लिया लेकिन एक चीज की कमी है किसकी पानी भी तो 100 ml पानी डाल देते हैं मिला लेते हैं मिला लिया गैस को कर देते हैं बिल्कुल लो फलम पर और ढकर रख देते हैं कितना थीन मिनट के लिए अब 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 सवाच बढ़ा देगी मजा बढ़ा देगी करेले आप में पहले आइसे कभिए खाए नहीं होगे तो यहां आ जाते हैं हम गैस अलेसक पापर लेते हैं मुंगग बड़ेसा इसका और इसको कर लेते हैं रूस्ट डालके देखना एक बार किसी भी रेस्पी में डाल दो लास्ट में बन जाए खराब बने अच्छी बन बस एक पापर ढाल-दो आपकी रेस्पी पी सज बता रहा हूं मैं आपको बस पापड को पूरा रोस नहीं करना हल्का सा कच्चा रखना है यह नहीं को पूरा करकरा कर दो इसको थोड़ा सा कच्चा भी रहना ची आइड साइड में से पूरा नहीं पकाना है हल्का सा बिल्कुल बिल्कुल हल्का सा यह देखिए इतना सा यहां को रखना है को हलका सा ठंडा करके इसका बना ले चूरा जितना अच्छे से बनाएंगे यह रही है अच्छे से चूरा बना ले आपको अधिक दम बिल्कुल छोटी वाली मिक्सी का जार होना तो उसमें पाउडर मना ले वह जारा बढ़िया एफेक्ट करेगा तो मेरे पाद बिल्कुल छोटा जार नहीं है तो मैं इस तरीके से हाथ से थोड़ी महनत करूंगा थोड़ी एक्सेसाइज भी हो जाएगी और थोड़ा दरदरा तो ज्यादा मजा करेगा यह देखे इस तरीके से मस्त पाउडर बना लेना है पाउडर तो नहीं है दरदरा च जक्कन हडा लेते हैं ओहो गराम है क्यास को हाइफ लिंपे करते हैं और मिलाते हैं थोड़ी से लग गई है नीचे चलाते हैं अगर नीचे लग जाया तो ज्यादा कुछ कुर्चे नहीं और डालने सीधा यह पाउडर और मिला ले अ यह लीए लिए देखिए खालका सा लगाया हिल्क आप पचास कराम कटाऊ हां राणिया डाल देंगे और मिला लेंगे आ कि अ यह इए बार करे लिए कि सब्सक्रें मेरे तरीके से बना कर देखना तो चलिए दोस्तों आजके लिए इतना ही रयस्पी पसंद आया नहीं टु तो और लोटे भी दिर सलेक्स करें ऐसी रेस्पी पाने के लिए मेरे चैनल पर बाहुत में पर प्रस्पी उन्हें देखिए बनाई एक खिलाए और तारीप आउए तो कि जो मज़ा खिलाने का एप वो खाने का नहीं तो चलिये आज के लिए इतना ही जो बनाया है मस्त करें मसाला यूनिक उजे खाकर ख़त न करते हैं पूरी के साथ है